Hello everyone, welcome back to my channel Asni Nursing Education. तो आज हम बात करते हैं hemorrhoids कि hemorrhoids होता क्या है। इसको हिंदी में हम बवासीर बोलते हैं और इसका दूसरा नाम होता है पाइल्स। तो इसके बारे में हम जानेंगे कि ये कैसे होता है और इसका कैसे मैनेजमेंट होता है, इसके बारे में हम डिटेल में बात करेंगे। तो फर्स्ट हम बात करते हैं hemorrhoids होता क्या है। Hemorrhoids are painful swollen vein in the lower portion of the rectum और एनस। तो hemorrhoids क्या होता है, पेनफुल होता है। अगर किसी को hemorrhoids हुआ है तो मतलब उसमें बहुत ज़्यादा पेन देखने को मिलेगा। और ये किस वजह से होता है, तो जो हमारा लोअर पोर्शन होता है रेक्टम और एनस का, मतलब जहाँ से हमारा जो स्टूल है वो पास आउट होता है, तो वहाँ पे जो रेक्टम या एनस होता है उस जगह पे क्या होता है, जो वहाँ की वेन्स होती हैं वो क्या होती है, स्वेलन हो जाती है, मतलब उसमें बहुत ज़्यादा डायलेशन हो जाता है, फूल जाती है, बहुत ज़्यादा स्वेलिंग आ जाती है, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा पेन होता है। तो ये क्या होती है, hemorrhoids बहुत ज़्यादा पेनफुल कंडीशन होती है। नेक्स्ट हम देखते हैं, it is due to dilation of rectal venous plexus consist of internal and external components, it is very frequent disease. तो इसमें कहने का मतलब ये किस वजह से हमें hemorrhoids होते हैं, तो जो हमारा डायलेशन होता है किसका, जो वहाँ की वेन्स होती हैं, जो हमारी रेक्टल एरिया में कौन सी वेन्स होती हैं उसका क्या होता है, डायलेशन हो जाता है, जिसकी वजह से hemorrhoids देखने को मिलते हैं। तो hemorrhoids क्या इंटरनल भी हो सकता है और एक्सटर्नल भी हो सकता है, मतलब इंटरनल जो हमें विजिबल नहीं होंगे बट अंदर अंदर होंगे, और एक्सटर्नल क्या होता है जो बाहर हमें दिखाई देते हैं। और ये बहुत ज़्यादा फ्रिक्वेंट डिजीज़ होती है, बहुत जल्दी हो जाती है। तो I hope आपको hemorrhoids समझ में आया होगा कि hemorrhoids होता क्या है, बहुत ज़्यादा पेनफुल होता है और रेक्टम और एनस वाली जगह पे क्या होता है, बहुत ज़्यादा स्वेलिंग आ जाती है, उस पोर्शन में वहाँ की वेन प्लेक्सस में बहुत ज़्यादा स्वेलिंग देखने को मिलती है। तो इसके डायग्राम में आप देख सकते हैं कैसा इसका डायग्राम होता है, मतलब कैसे होता है ये hemorrhoids. फिर अब हम बात करते हैं इसके टाइप्स की। तो मेनली ये टू टाइप्स का होता है, एक्सटर्नल hemorrhoids होता है, दूसरा हमारा होता है इंटरनल hemorrhoids. तो एक्सटर्नल का मतलब है जो बाहर से हमें दिखाई देता है, इजी ईजिली हम क्या कर सकते हैं, पता कर सकते हैं, तो वो एक्सटर्नल hemorrhoids होता है। तो इसमें होता है कि मोर पेन एंड ईचिंग, जो एक्सटर्नल hemorrhoids होता है उसमें क्या होता है, बहुत ज़्यादा पेन देखने को मिलता है, बहुत दर्द और बहुत ज़्यादा खुजली देखने को मिलती है। साथ ही साथ इसमें क्या होता है, फ्रेश ब्लीडिंग देखने को मिलती है, जो हमारी ब्लीडिंग होती है तो क्या होती है, फ्रेश होती है। और फिर हम इसकी बात करते हैं डायग्नोसिस की, कि हम कैसे पता करेंगे कि हमें एक्सटर्नल hemorrhoids है। तो हमें क्या करें, नेक्ड आई से विजिबल हो जाएगा, मतलब हमारी नग नागों से अगर हम उसे देखना चाहें तो ईजिली हम क्या कर सकते हैं, उसको देख सकते हैं, पता कर सकते हैं कि हमें एक्सटर्नल hemorrhoids है। और ये प्रेजेंट कहाँ होगी, इसकी लोकेशन क्या होती है, बिलो एनल स्पिंक्टर, जो हमारा एनल स्पिंक्टर होता है उसके बिलो होती है, मतलब ये बाहर को, बाहर के साइड को होती है, ये हमें ईजिली दिखाई देती है। तो इसके डायग्राम में आप देख सकते हैं, समझ सकते हैं ईजिली कि जो हमारा स्पिंक्टर के बिलो बाहर हमें दिखाई देती है एक्सटर्नल hemorrhoids, और इसमें बहुत ज़्यादा पेन देखने को मिलता है।
फिर नेक्स्ट हम बात करते हैं इंटरनल hemorrhoids. तो इंटरनल hemorrhoids का मतलब होता है आंतरिक, जो अंदर होता है हमें दिखाई नहीं देता है। ये क्या होता है, लेस पेन एंड ईचिंग। इसमें क्या होता है, जो पेन होता है वो थोड़ा कम होता है रेदर देन जो एक्सटर्नल hemorrhoids होती है उससे। तो लेस पेन एंड ईचिंग होता है। साथ ही साथ ब्राइट ब्लड इन स्टूल, इसमें क्या होता है, जो हमारा ब्लड होता है वो ब्राइट होता है, ब्राइट कलर का। और डायग्नोसिस इसे हम कैसे पता करेंगे, तो डायग्नोसिस तो बाहर तो हमें दिखाई नहीं देगा क्योंकि ये अंदर है। तो इसके लिए क्या होता है, प्रोक्टोस्कोप होता है, उससे हम क्या करते हैं, ईजिली पता कर सकते हैं कि हमें hemorrhoids है। प्रोक्टोस्कोप क्या होता है, एक तरीके का इंस्ट्रूमेंट होता है जो हम इंसर्ट करते हैं हमारे एनल और रेक्टल वाले एरिया में, जिससे ईजिली हम पता कर सकते हैं कि हमें hemorrhoids है या नहीं। साथ ही साथ ये प्रेजेंट कहाँ पे होता है, तो ये अबो एनल एनल स्पिंक्टर से ऊपर होता है। और इससे पहले जो हमारा एक्सटर्नल hemorrhoids था वो बाहर की ओर था, मतलब बिलो था, बट ये एबो है। एबो मतलब थोड़ा सा ऊपर, एनल स्पिंक्टर, जो एनल का स्पिंक्टर होता है उससे थोड़ा ऊपर पाया जाता है। तो आई होप आपको इतना समझ में आया होगा। फिर नेक्स्ट हम बात करते हैं इसकी कॉजेज़ की, कि ऐसे कौन-कौन से कारण हैं जिसकी वजह से हमें hemorrhoids देखने को मिलता है। तो मोस्ट कॉमन कॉज कौन सा है, इसका मतलब एमसीसी का मतलब है मोस्ट कॉमन कॉज। तो इसका मतलब है प्रोलॉन्ग्ड कॉन्स्टिपेशन, मतलब अगर बहुत लंबे टाइम तक किसी को कॉन्स्टिपेशन है या स्टूल पास आउट नहीं हो रहा है, नॉर्मल भाषा में बोल सकते हैं किसी को लंबे टाइम तक लैट्रिन नहीं आ रही है, उस टाइम पे क्या होता है, हमें ये hemorrhoids देखने को मिल सकता है। ये मोस्ट कॉमन कॉज होता है हमारा कॉन्स्टिपेशन hemorrhoids के लिए। नेक्स्ट हम बात करते हैं ओबेसिटी। ओबेसिटी का मतलब जो मोटापा है, मोटापे की वजह से कभी-कभी क्या होता है, हमें ये hemorrhoids देखने को मिल सकते हैं। इसकी वजह से लो फाइबर डाइट है, जो खाने में क्या होता है, फाइबर डाइट बहुत कम मात्रा में यूज़ कर रहे हैं, इसकी वजह से भी हमें hemorrhoids देखने को मिल सकता है। साथ ही साथ प्रेगनेंसी में भी देखने को मिल सकता है। प्रोलॉन्ग्ड सिटिंग, कोई इंसान है, कोई व्यक्ति है, वो क्या है, बहुत लंबे टाइम तक बैठा है, बैठा है, बैठे बैठे काम कर रहा है, लंबे टाइम तक बैठा ही रहता है, तो उसको भी चांसेस होते हैं hemorrhoids होने के। साथ ही साथ में हाई फैटी डाइट, जो डाइट में फ़ैट ज़्यादा कंज्यूम करते हैं उनको क्या होता है, ये चांसेस होते हैं hemorrhoids होने के। तो ये कुछ कॉजेज़ थे, कुछ कारण थे जिसकी वजह से हमें hemorrhoids देखने को मिल सकता है। फिर नेक्स्ट हम बात करते हैं इसके ग्रेड की। तो ग्रेड क्या होता है, इंटरनल जो hemorrhoids होते हैं उसकी ग्रेड कौन-कौन सी होती है, तो मेनली इसकी फोर ग्रेड होती हैं। तो फर्स्ट ग्रेड की बात करते हैं, no prolapse just prominent blood vessels. तो ये क्या होता है, ये प्रोलैप्स नहीं होता है, मतलब ये उभरा हुआ नहीं होता है, बट यहाँ की ब्लड वेसल्स क्या होती है वो प्रोमिनेंट होती दिखाई देती है, मतलब थोड़ा सा डायलेशन होता है बट ज़्यादा प्रोलैप्स नहीं होता है। तो ये हमारी ग्रेड वन होती है। फिर नेक्स्ट हम बात करते हैं ग्रेड टू की। ग्रेड टू में होता क्या है, prolapse upon bearing down but spontaneous reduction. तो इसमें क्या होता है, बियरिंग डाउन के टाइम पे क्या होता है, प्रोलैप्स हो जाता है बट अपने आप ही क्या होता है, स्पॉन्टेनियस रिडक्शन, दोबारा अपनी वापस नॉर्मल स्थिति में चला जाता है।
अब इसमें बियरिंग डाउन का मतलब क्या है, तो जिस टाइम पे जब कोई human being stool pass out करता है, कहने का मतलब एक्सक्रीशन करता है या पॉटी जाता है, उस टाइम पे क्या होता है, उसके कुछ एफर्ट्स लगते हैं ताकि स्टूल ईजिली बाहर को पास आउट हो जाए। तो उस टाइम पे क्या होता है, ज़्यादा फोर्स लगने की वजह से वो जो हमारा hemorrhoids होता है वो प्रोलैप्स हो जाता है, वो जो वो वाला एरिया है वो बाहर की ओर निकल जाता है। लेकिन क्या होता है उसके बाद अपने आप ही अंदर चला जाता है। तो ये हमारा आ गया ग्रेड टू, मतलब प्रोलैप्स हुआ था, बाहर निकला था जब हमें बियरिंग डाउन एफर्ट लग रहे थे उस टाइम पे क्या हुआ था, प्रोलैप्स हुआ था, बट अपने आप ही क्या हुआ था, रिडक्शन हो गया था, वापस चला गया था। तो ये हमारा नेक्स्ट हो गया ग्रेड टू। फिर नेक्स्ट हम बात करते हैं ग्रेड थर्ड कि ग्रेड थर्ड में क्या होता है, prolapse bearing down but manual relaxation. इसमें क्या होता है, बियरिंग डाउन के टाइम, मतलब बियरिंग के टाइम पे क्या होता है, प्रोलैप्स हो जाता है, बाहर की ओर निकल के आ जाता है, बट मैनुअली रिलैक्सेशन मतलब मैनुअली विद फिंगर हम क्या करते हैं, अंदर को इंसर्ट करते हैं तो रिलैक्सेशन हो जाता है, मतलब ठीक हो जाता है वो, मतलब एक तरीके से बोल सकते हैं प्रोलैप्स हुआ था और उसको हम क्या करते हैं, मैनुअली अंदर को इंसर्ट कर देते हैं। तो ये हमारा हो गया ग्रेड थर्ड। फिर नेक्स्ट हमारा आता है फोर्थ ग्रेड। तो इस टाइम पे क्या होता है, prolapse inability to be manually reduce, ये प्रोलैप्स हो जाता है, बट यहाँ पे क्या होता है, अगर हम मैनुअली विद फिंगर हम क्या करते हैं इंसर्ट करेंगे तो इंसर्ट नहीं होगा, तो ये बहुत ज़्यादा सीवियर होता है। इस टाइम पे क्या होता है, हमें सर्जरी की रिक्वायरमेंट होती ही होती है। तो पहले मैंने आपको बताया ग्रेड फर्स्ट, तो वहाँ पे हमें क्या होता है, प्रोलैप्स तो नहीं होता, बट वहाँ की जो वेसल्स होती हैं वो क्या होती है, प्रोमिनेंट होती दिखाई देती हैं। ग्रेड सेकेंड में क्या होता है, अपने आप ही क्या होता है, स्पॉन्टेनियस रिडक्शन हो जाता है, लेकिन जब बियरिंग जब बियरिंग डाउन होता है उस टाइम पे क्या होता है, बाहर को प्रोलैप्स हो जाती है, बट अपने आप ही स्पॉन्टेनियस चली जाती हैं। ग्रेड थर्ड में क्या होता है, प्रोलैप्स हो जाती हैं बियरिंग डाउन पे, बट मैनुअली क्या होता है, वापस अंदर चले जाते हैं, मैनुअली विद फिंगर हम क्या करते हैं, इंसर्ट करते हैं तब। ग्रेड फोर्थ में क्या होता है, हम प्रोलैप्स हो जाता है, बट वहाँ पे अगर हम मैनुअली क्या करेंगे, उसको सही करने की कोशिश करेंगे तो वो सही नहीं होगा, वहाँ पे हमें क्या होती है, सर्जरी की रिक्वायरमेंट होती है। तो ये हो गए इसके कुछ ग्रेड्स। आई होप इतना क्लियर हो गया होगा आपको। नेक्स्ट हम बात करते हैं इसके मैनेजमेंट की कि हम जो बवासीर या पाइल्स हो जाते हैं इसका मैनेजमेंट कैसे करेंगे। तो फर्स्ट आता है हमारा स्टेपलर प्रोसीजर। तो स्टेपलर का मतलब ये है कि स्टेपलर के थ्रू हम क्या करते हैं, मैनेज करते हैं। कैसे करते हैं तो आप डायग्राम में भी देख सकते हैं। तो dilated tissue tie by staples. तो स्टेपल्स के जो हमारे वो टिश्यूज़ होते हैं, जो हमारे एनल और उस एरिया पे क्या होते हैं, टिश्यूज़ जो डायलेटेड हुए थे उसको क्या करते हैं, टाई कर देते हैं, मतलब बांध देते हैं। किसके थ्रू, स्टेपल्स के थ्रू। जो डायग्राम में आपको दिख रहा होगा उसे हम क्या करते हैं, जो स्टेपलर है उसके थ्रू क्या करते हैं हम, जो आसपास के जो टिश्यू हैं, जो फूले हुए, जो डायलेशन है, जिसकी स्वेलिंग हो गई है, उस टिश्यू को क्या करते हैं, बांध देते हैं स्टेपलर के थ्रू। फिर क्या करते हैं, दो तीन दिन में वो क्या होता है, नेक्रोटिक हो जाती है, क्योंकि वहाँ की सप्लाई बंद हो जाती है, उसको प्रॉपर कुछ मिल नहीं पाता है। उस जगह पे क्या होता है, दो तीन दिनों में पूरा नेक्रोटिक हो जाता है, फिर अपने आप ही स्टूल के साथ वो रिमूव हो जाता है। तो ये हमारा था स्टेपलर प्रोसीजर।
तो अब हम स्टेपलर प्रोसीजर में स्टेपलर के थ्रू क्या करते हैं, हम टाई कर देते हैं और दो तीन दिनों में नेक्रोटिक हो जाता है उस स्थान पे, जो प्रॉपर सप्लाई नहीं मिल पाएगी तो क्या होता है, डिस्ट्रॉय हो जाता है। फिर क्या होता है, स्टूल के साथ रिमूव हो जाता है। आई होप इतना क्लियर हो गया होगा आपको। फिर नेक्स्ट हम बात करते हैं क्रायो सर्जरी। तो क्रायो सर्जरी में होता क्या है, लिक्विड नाइट्रोजन क्या होता है, लिक्विड नाइट्रोजन इसमें होता है। और यहाँ पे क्या होता है, ये क्या करता है, वेसो कॉन्स्ट्रिक्शन करता है। जो हमारी वेसल्स जो बहुत ज़्यादा डायलेट हो गई थी, फैल गई थी, उसको क्या करता है, कॉन्स्ट्रिक्ट करता है, नैरो कर देता है। और नैरो करके क्या होता है, उस स्थान पे क्या होता है, नेक्रोसिस हो जाता है, फिर वो रिमूव हो जाता है। ये कितने दिनों में रिमूव हो जाता है, ये टू टू थ्री वीक में क्या होता है, रिमूव होता है, मतलब दो से तीन सप्ताह में ये हट जाता है। तो ये हमारी थी क्रायो सर्जरी। लिक्विड नाइट्रोजन का यूज़ करते हैं, ये वेसल्स को क्या करता है, कॉन्स्ट्रिक्ट करता है, पतला कर देता है और फिर नेक्रोसिस हो जाती है उस जगह पे, और फिर दो तीन हफ्ते में क्या होता है, ये सही हो जाता है। तो ये हमारी थी क्रायो सर्जरी। फिर नेक्स्ट हम बात करते हैं लेज़र सर्जरी की। जो हमारी लेज़र सर्जरी होती है उसमें क्या होती है, तो लेज़र सर्जरी में हम क्या करते हैं, जो अबनॉर्मल ग्रोथ हुई होती है, जैसे हमारा hemorrhoids है, उस जगह पे क्या हम करते हैं, लेज़र रेज होती हैं, उस पर कुछ रेज डालते हैं, ठीक है। तो ये लेज़र रेज होती है, ये डालते हैं ताकि हम क्या कर सकें, जो अबनॉर्मल ग्रोथ हुई है उसको रिमूव कर सकें। तो ये हमारी हो गई लेज़र सर्जरी। आई होप आपको ये समझ में आया होगा। अगर किसी को कोई प्रॉब्लम है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। Thank you.